तो आज हम लोग यह शिवहर जिला के बारे में अध्ययन करेंगे कि शिवहर जिला के बारे में क्या स्थिति है। शिवहर जिला जो है ना Bihar के अंतर्गत पड़ता है, Bihar के अंतर्गत शिवहर जिला Bihar राज्य के अंतर्गत पड़ता है। शिवहर के बारे में काफ़ी अहम जानकारियाँ हम लोग इकट्ठा करेंगे। शिवहर के बारे में अहम जानकारियाँ इकट्ठा करने के लिए सबसे पहले इसका अध्ययन करेंगे। शिवहर के बारे में इतना अहम जानकारियाँ किसी भी वीडियो में आपको नहीं मिलेगा। शिवहर के सबसे सटीक जानकारियाँ आपको इस वीडियो में देने का प्रयास किया जा रहा है। शिवहर यानी शिवहर क्या है, शिवहर के बारे में कौन कौन से अहम पॉइंट है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि क्या है शिवहर के बारे में। तो आगे हम लोग इस तरह से बढ़ते हैं कि शिवहर जिला का पॉइंट देखिए, इसकी शिवहर जिला का पहला पॉइंट क्या है कि शिवहर जिला उत्तरी Bihar का एक प्रमुख जिला है। शिवहर जिला जो है वह उत्तरी Bihar का एक प्रमुख जिला है। दूसरा पॉइंट को गौर से देखिए कि स्वतंत्र जिले के रूप में इसकी स्थापना 6 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को हुई थी। पहला पॉइंट था कि शिवहर जिला उत्तरी Bihar का एक प्रमुख जिला है। दूसरा जिला है कि स्वतंत्र जिले के रूप में इसकी स्थापना 6 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को हुई थी। तीसरा पॉइंट को देखते हैं कि यह जिला अपनी स्थापना से पूर्व सीतामढ़ी जिले का एक अनुमंडल था। यह जिला अपनी स्थापना से पूर्व सीतामढ़ी जिले का एक मात्र अनुमंडल था। नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं चार को कि वर्तमान में शिवहर जिला तिरहुत कमिश्नरी के अंतर्गत आता है। वर्तमान में शिवहर जिला किस कमिश्नरी के अंतर्गत आता है? तो तिरहुत कमिश्नरी के अंतर्गत आता है। फिर अब हम यहाँ से पाँच से पढ़ेंगे। पॉइंट नंबर पाँच को हम लोग यहाँ पर देखते हैं। पाँच से यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे कि वर्तमान में शिवहर जिला तिरहुत कमिश्नरी के अंतर्गत आता है। यह पॉइंट नंबर पाँच को देखिएगा। चौथा पॉइंट है कि वर्तमान में शिवहर जिला तिरहुत कमिश्नरी के अंतर्गत आता है। पांचवा पॉइंट है कि शिवहर जिला उत्तर और पूरब में सीतामढ़ी जिले से पश्चिम में पूर्वी चंपारण से जबकि दक्षिण में मुजफ्फरपुर जिला से घिरा हुआ। देख लीजिए कि शिवहर जिला जो है यह आपको नॉर्थ और ईस्ट में यानी उत्तर और पूरब में सीतामढ़ी जिले से अटैच है, पश्चिम में पूर्वी चंपारण से अटैच है वेस्ट में, जबकि साउथ में दक्षिण में मुजफ्फरपुर जिला से घिरा हुआ। कुल मिलाकर के यह शिवहर जिला का चौहद्दी है कि उत्तर और पूरब में सीतामढ़ी जिला पड़ता है, पश्चिम में पूर्वी चंपारण पड़ता है, जबकि दक्षिण में मुजफ्फरपुर जिला से घिरा हुआ है। अब यहाँ पर छः नंबर पॉइंट को देखते हैं कि इस जिले का नामकरण दो शब्दों शिव तथा हर से मिलकर हुआ है। मतलब इस जिले का नामकरण दो शब्दों शिव तथा हर से मिलकर हुआ है जो भगवान शंकर को समर्पित है। जो किसको समर्पित है? भगवान शंकर को समर्पित है। ऐसा माना जाता है कि शिव मंदिर की अधिकता के कारण इस क्षेत्र का नाम शिवहर पड़ा है। पॉइंट नंबर छह को एक बार फिर से पढ़ते हैं कि इस जिले को, इस जिले के नामकरण दो शब्दों शिव तथा हर से मिलकर बना हुआ है, भगवान शंकर को समर्पित है। ऐसा माना जाता है कि शिव मंदिर की अधिकता के कारण इस क्षेत्र का नाम शिवहर पड़ा। अब शिवहर जिले में घूमिएगा तो शिव मंदिर की अधिकता आपको देखी, देखने को ज़्यादा मिलेगा।
उसके बाद अब सात नंबर पॉइंट को देखते हैं। सात नंबर पॉइंट है कि यह जिला Bihar के पिछड़े जिलों में से एक है। यह राज्य के उन अड़तीस जिलों में से है जो केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय द्वारा प्रदत्त पिछड़ा क्षेत्र अनुदान बीजीआरएफ के तहत सहायता प्राप्त कर रहा है। देखिए सातवां नंबर पॉइंट को देखिए, यह जिला Bihar के पिछड़े जिलों में से एक है। यह राज्य के उन अड़तीसों जिलों में से एक है जो केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा प्रदत्त पिछड़ा क्षेत्र अनुदान बीजीआरएफ के द्वारा सहायता प्राप्त कर रहे हैं। तो हमने बीजीआरएफ का फुल फॉर्म भी जो है बताने का कोशिश की है कि बीजीआरएफ का फुल फॉर्म होता है पिछड़ा क्षेत्र अनुदान निधि या कोष। निधि मतलब खजाना या कोष, अंग्रेजी में इसको कहेंगे बैकवर्ड रीजन्स ग्रांट फंड, यानी बैकवर्ड रीजन्स ग्रांट फंड, यानी बीजीआरएफ का फुल फॉर्म हो गया। हिंदी में कहेंगे पिछड़ा क्षेत्र अनुदान निधि या कोष और अंग्रेजी में कहेंगे बैकवर्ड रीजन्स ग्रांट फंड। नौवां पॉइंट को देखते हैं कि यह जिला बाढ़ प्रभावित है। नेपाल से आने वाली नदियों के कारण यहाँ प्रत्येक वर्ष मानसून के समय बाढ़ आती है। यहाँ बाढ़ मुख्य रूप से बागमती तथा बूढ़ी गंडक नदियों के द्वारा आती है। नाइन नंबर पॉइंट को एक बार और गौर से देख लेते हैं कि यह जिला बाढ़ प्रभावित है। नेपाल से आने वाली नदियों के कारण यहाँ प्रत्येक वर्ष मानसून के समय बाढ़ आती है। यहाँ बाढ़ मुख्य रूप से बागमती तथा बूढ़ी गंडक नदियों के द्वारा आती है। अब हम लोग यहाँ दस नंबर पॉइंट से श्री गणेश करेंगे। दस नंबर पॉइंट को श्री गणेश करेंगे कि दस नंबर पॉइंट क्या है। दस नंबर पॉइंट को देखिए, दस नंबर पॉइंट जो है, दस नंबर पॉइंट को देखेंगे कि यह शिवहर जिला का कुल क्षेत्रफल 443 वर्ग किलोमीटर है। शिवहर जिला का कुल क्षेत्रफल कितना है? 443 वर्ग किलोमीटर। यह तिरहुत प्रमंडल का सबसे छोटा जिला है। तिरहुत प्रमंडल में जितने सारे जिला है उसमें क्षेत्रफल के अनुसार शिवहर जिला हमारा जो है सबसे छोटा है। यानी 12 नंबर देखते हैं, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार यह जिला राज्य में शेखपुरा जिला के बाद सबसे कम आबादी वाला जिला है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार यह जिला राज्य में शेखपुरा जिला के बाद सबसे कम आबादी वाला जिला है। फिर यहाँ तेरह नंबर पॉइंट को देखते हैं कि वर्ष 2011 में शिवहर जिला की जनसंख्या छः लाख छप्पन हज़ार दो सौ छियालीस थी, जिसमें से पुरुष तीन लाख छियालीस हज़ार छः सौ तिहत्तर और उसके बाद में यह है तीन लाख निन्यानवे हज़ार पाँच सौ तिहत्तर थी महिला। पुरुष और महिला, यहाँ पर महिला होगा, मतलब पुरुष हो जाएगा इतना और महिला हो जाएगा इतना, कुल मिलाकर के टोटल हो जाएगा छः लाख छप्पन हज़ार दो सौ छियालीस। इतना हो जाएगा हमारा मेल और इतना हो जाएगा हमारा फीमेल।
देखिए यह हो जाएगा हमारा पुरुष, पुरुष हो जाएगा ऊपर, यह हमारा हो जाएगा महिला जिसको हम फीमेल कहते हैं। यानी टोटल जो है वर्ष 2011 में जो है यानी शिवहर जिला की जनसंख्या छः लाख छप्पन हज़ार दो सौ छियालीस था। चौदह को देखते हैं, वर्तमान में शिवहर जिला में एकमात्र अनुमंडल शिवहर सदर है। वर्तमान में शिवहर जिला में एकमात्र अनुमंडल कौन है? शिवहर सदर है। यानी शिवहर सदर जो है वर्तमान में एक अनुमंडल है। वर्तमान में शिवहर जिला में एकमात्र अनुमंडल शिवहर सदर है। पंद्रह नंबर पॉइंट को देखते हैं, वर्तमान में शिवहर जिला में पांच प्रखंड है, यानी पांच प्रखंडों का यह जिला है हमारा शिवहर। पहला हो गया शिवहर, एक तो हो गया शिवहर, दूसरा हो गया तरियानी, एक हो गया डुमरी कटसरी, तीन पिपरारी, चार पुरनहिया, पाँच। यानी शिवहर में कुल प्रखंडों की संख्या पाँच हो गया। नौ पुलिस थाने हैं तथा बयालीस ग्राम पंचायत शामिल है, यानी नौ पुलिस थाने और बयालीस ग्राम पंचायत है। यहाँ देखते हैं कि शिवहर जिले में लोकसभा की एकमात्र सीट शिवहर में है तथा विधानसभा की दो सीट शिवहर तथा बेलसंड शामिल है। इसके अतिरिक्त पड़ोसी पड़ोसी जिला में कुछ विधानसभा सीटें शिवहर लोकसभा के अंतर्गत आती है। यानी शिवहर जिला में लोकसभा सीटों की संख्या जीरो एक है, शिवहर जिला में विधानसभा सीटों की संख्या जीरो दो है। नाम क्या है तो शिवहर और बेलसंड शामिल है। और सत्रह नंबर पॉइंट को हम लोग देखते हैं कि सत्रह नंबर पॉइंट क्या है कि नदियों के द्वारा बाढ़ के समय लाए गए अवसादों से निर्मित मैदान के कारण यह क्षेत्र कृषि की दृष्टि से अत्यंत उपजाऊ है। गेहूं, धान, मक्का, आलू व गन्ना इस जिले से उत्पादित मुख्य फसल है। नदियों के द्वारा बाढ़ के समय लाए गए अवसादों से निर्मित मैदान के कारण यह क्षेत्र कृषि की दृष्टि से अत्यंत उपजाऊ है। गेहूं, धान, मक्का, आलू व गन्ना इस जिले से उत्पादित मुख्य फसल है। अठारह को देखते हैं, रामा देवी जो भाजपा भारतीय जनता पार्टी से है, वर्तमान में शिवहर लोकसभा क्षेत्र की सांसद महोदया है। तो हमारे वर्तमान में शिवहर लोकसभा क्षेत्र की सांसद का नाम क्या है? रामा देवी। वे भाजपा यानी भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं। उन्नीस, देकुली शिव मंदिर इस जिले का प्रमुख दर्शनीय स्थान है। बाबा भुवनेश्वर नाथ धाम इसका नाम है, देकुली शिव मंदिर, जो काफ़ी शिवहर जिला का प्रमुख दर्शनीय स्थल है। और इसके बाद एक पॉइंट को और देख लेते हैं हम लोग, इस पॉइंट को कि जो है बीस नंबर पॉइंट है कि ठाकुर जुगल किशोर सिन्हा, रामदुलारी सिन्हा इस जिले से संबंधित प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं। इसके अतिरिक्त रघुनाथ झा, हरिकिशोर सिंह, अनवारुल हक, सीताराम सिंह जिले की प्रमुख व्यक्ति रहे। इक्कीस है, यहाँ गवर्नमेंट डिप्लोमा कॉलेज, नवाब उच्च विद्यालय, जिला समाहरणालय दर्शनीय स्थान है। हाल फिलहाल में इंजीनियरिंग कॉलेज भी शिवहर जिला में खुला है और उसके बाद में पॉलिटेक्निक कॉलेज भी यहाँ पर है, शिवहर जिला में है। तो कुल मिलाकर के पॉलिटेक्निक कॉलेज है, गवर्नमेंट डिप्लोमा कॉलेज है, इंजीनियरिंग कॉलेज भी है यहाँ पर और नवाब उच्च विद्यालय भी है और जिला समाहरणालय है। ये सब काफ़ी यहाँ पर दर्शनीय स्थान है। यह स्रोत आपका Virkeshwar Singh के अनुसार मिला हुआ है। जय हिंद, वंदे मातरम।